हेलो गाइस, मैं हूं अभिषेक और आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि गाइस अगर आपका मोबाइल का टच बहुत फंस फंस के चलता है, लैग करता है, जैसा कि मैंने अपना मोबाइल को यहाँ पे इस तरह से ओपन किया, यहाँ पे मेरा जो मोबाइल का टच है बहुत ही स्मूथ काम करता है। पर दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपका फ़ोन का टच अच्छे से काम नहीं करता है और आपको लगता है कि आपका टच ख़राब हो गया है और आप उसे जा करके दुकान से रिपेयर करवाना चाहते हो, तो दोस्तों आप रुक जाओ, क्योंकि दोस्तों आपका मोबाइल का टच बिल्कुल सही है। अगर आपका मोबाइल का टच ख़राब है तो बिल्कुल ही काम करना बंद कर देगा, नहीं तो दोस्तों आप कहीं टच करोगे तो दूसरे जगह टच होगा, वो उस टाइप के टच को ख़राब टच बोला जाता है। पर अगर आपका मोबाइल का टच एकदम मतलब सही काम कर रहा है, बस थोड़ा लैग हो रहा है, फंस फंस के चल रहा है, तो आप कैसे आप उसे सही कर सकते हो। दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अच्छी तरह से देखना होगा, तभी आपको सारे ट्रिक अच्छे समझ में आएगी और आप उसे एकदम अच्छे से अपने मोबाइल में कर लोगे और आपका जो टच है मेरे मोबाइल के तरह एकदम स्मूथ काम करना शुरू हो जाएगा। तो हम चलते हैं अपने सारी सेटिंग्स की तरफ। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम ही है स्क्रीन टच रिपेयर। आप इसे प्ले स्टोर से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो आपका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। अगर आपको प्ले स्टोर पर डाउट है कि आप कोई और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो आप हमारे प्ले स्टोर, आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ओके का ऑप्शन मिल रहा है, बस आपको यहाँ पे जाकर के ओके कर देना होगा। दोस्तों जब आप इसे ओके कर दोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे चार बॉक्स मिल चुका है आपको, एक बॉक्स, दो, तीन, चार, यहाँ पे चार बॉक्स आपको मिल रहा है। तो आपको चारों बॉक्स पे तीन तीन बार क्लिक क्लिक कर देना होगा। दोस्तों मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको नीचे में यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन दिख रहा है, तो आप सिंपली यहाँ पे जा स्टार्ट पे जाओगे तो यहाँ पे ओके का ऑप्शन है, हम सिंपली यहाँ पे ओके कर दिए। और यहाँ पे हमें जो चारों बॉक्स है, हमें चारों बॉक्स पे तीन बार टैप करना होगा पारी पारी से। तो हम सबसे पहले यहाँ पे ग्रीन पे टैप करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो है यहाँ पर एनालाइज कर रहा है कि हमारे मोबाइल के जो टच में उसमें क्या प्रॉब्लम है। तो इसी तरह से टोटल यहाँ पे एनालाइज करते जाएगा। तो हम यहाँ पे टोटल यहाँ पे कर देते हैं, यहाँ पे चारों बॉक्स को हम यहाँ पे तीन तीन बार यहाँ पे टप टैप कर देते हैं और जो जितना भी एनालाइज इसको करना है हम कर लेते हैं। और जब लास्ट होता है तो हम आपको बताते हैं कि क्या करना है आगे की सेटिंग्स। तो गाइज अब हम यहाँ पे लास्ट बॉक्स को यहाँ पे टैप करते हैं और आपको दिखाते हैं कि एनालाइज करने के बाद ये हमारा क्या रिजल्ट निकालता है एप्लीकेशन मेरे टच का। दोस्तों मेरा जो टच है वो पहले से ही बहुत अच्छा काम कर रहा है और यहाँ पे Xiaomi Redmi Note K twenty Pro version eleven यहाँ पे दिखा रहा है। मतलब जो हमारा फ़ोन है वो हमारा फ़ोन का नाम और हमारा जो एंड्रॉयड वर्जन है वो यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे एनालाइज करके यहाँ पे दिखा रहा है। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेस हो चुका है, जो भी मैंने प्रोसेस आपको दिखाया, मतलब कि टच स्क्रीन का प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे बताएगा कि आपका जो टच है कितना इंक्रीज हुआ है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे क्लियर 10 एम एस यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। एम एस का मतलब होता है माइक्रो सेकेंड, मतलब कि दोस्तों 10 माइक्रो सेकेंड, ये टच स्क्रीन के लिए 10 माइक्रो सेकेंड बहुत बड़ी बात दोस्तों। आपके लिए लगेगा कि माइक्रो सेकेंड 10 माइक्रो सेकेंड उतना बड़ा बात नहीं है, पर टच स्क्रीन के लिए 10 माइक्रो सेकेंड बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट है। दोस्तों यहाँ पे आप सब देख सकते हो क्लियर, यहाँ पे your touch response time has been reduced by ten micro second, मतलब 10 माइक्रो सेकेंड इंक्रीज हो चुका है।
दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को जरूर लाइक कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो और दोस्तों हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जाके ऑल सेट कर लो।